Hi friends, welcome back to my channel Beauteous Reshmi और मैं हूँ रेशमी। सो आज मैं mamaearth ubtan yogurt with turmeric and saffron का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। And this is the body yogurt. ये एक न्यूली लॉन्च्ड प्रोडक्ट है। इसको मैंने मामाअर्थ के ऑफिशियल वेबसाइट से परचेस किया है एंड ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है दोस्तों। ये product paraben and silicone free, dermatologically tested and suits all skin types. यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स लिस्ट मेंशन्ड है, आप चाहो तो पॉज करके पढ़ सकते हैं। इसकी 200 ml प्रोडक्ट क्वांटिटी है, डेढ़ साल इसका शेल्फ लाइफ है एंड प्राइस है 499 रुपीज। आफ्टर 20% डिस्काउंट मुझे देना पड़ा 399 रुपीज। मामाअर्थ एक cruelty free and plastic positive brand है। इसको 15 साल के ऊपर कोई भी अप्लाई कर सकते हैं एंड ये एक यूनिसेक्स प्रोडक्ट है, suitable for all skin types including sensitive skin. अब इस बॉक्स को ओपन करते हैं एंड ये है प्रोडक्ट। येलो कंटेनर है एंड व्हाइट कलर की लीड है। Packaging wise this is so beautiful. इस कंटेनर के ऊपर भी सारे इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, सो आप चाहो तो आउटर बॉक्स को डिस्कार्ड कर सकते हैं। अब इसको ओपन करते हैं। लाइट येलो कलर की योगर्ट है एंड ये योगर्ट सिर्फ बॉडी पे अप्लाई करने के लिए है, खाने के लिए नहीं है। आप देख सकते हैं आधा क्वांटिटी का प्रोडक्ट ऑलरेडी मैंने यूज कर लिया है। This is very light, gentle and easy to absorb non sticky gel based product है। इसमें ना कोको वेरिएंट भी लॉन्च हुआ है, उसका रिव्यू भी मैं जल्दी अपलोड करूंगी। ये बॉडी योगर्ट समर टाइम में यूज करने के लिए एकदम परफेक्ट है। It gives a healthy glow and add shine to the skin. After shower आप इस बॉडी योगर्ट को फुल बॉडी पे अप्लाई कीजिए एंड जेंटली मसाज कीजिए। ये इजीली एब्जॉर्ब हो जाएगा एंड आपके स्किन को 7 टू 8 आवर्स डीपली मॉइस्चराइज्ड रखेगा। शावर रूटीन में आप सोप को बॉडी वॉश से रिप्लेस करेंगे तो आपके स्किन बिल्कुल भी ड्राई फील नहीं करेगा एंड बेटर रिजल्ट पाने के लिए हमेशा इस बॉडी योगर्ट को डैम्प स्किन में अप्लाई कीजिएगा दोस्तों। ये आपको non sticky, fresh and moisturised skin provide करेगा एंड इसमें टर्मरिक एंड सैफरन है। Saffron is known to clear spots. It contains lots of vitamins and antioxidants that beneficial to the skin. Turmeric gives an instant glow to your skin. So ये टैन स्किन के ऊपर भी काम करेगा, स्किन टोन को लाइट करेगा। मुझे पर्सनली मामाअर्थ के उबटन रेंज बहुत पसंद है एंड इस बॉडी योगर्ट का स्मेल भी कुछ वैसा ही है।
अगर आपके स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो हो सकता है ये प्रोडक्ट आपको रीअप्लाई करना पड़े। आप चाहो तो इसका बॉडी बटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं पर्सनली समर टाइम में बॉडी बटर अवॉइड करती हूँ एंड बॉडी योगर्ट यूज़ करती हूँ। इससे पहले मैंने द बॉडी शॉप का बॉडी योगर्ट यूज़ करती थी, बट वो बहुत महंगा है, नाइन हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीज़ का कुछ आता है, बट ये मुझे ओनली थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिला है एंड मैं इसको परचेस करके बहुत खुश हूँ क्योंकि मुझे नॉन स्टिकी प्रोडक्ट्स अच्छे लगते हैं एंड इसको यूज़ करके मेरी हैंड्स के ऊपर जो टैन था वो हट रही है। बट हाँ, और एक पॉइंट बोलना चाहूँगी, ये बॉडी योगर्ट बॉडी बटर से थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में यूज़ होता है क्योंकि मेरी बॉडी का स्किन थोड़ा सा ड्राई है एंड इसको यूज़ करके स्किन से ज़्यादा पसीना भी नहीं आता है, स्किन कूल रिफ्रेश्ड रहता है। सो आप चाहो तो इसको ज़रूर परचेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का रिव्यू वीडियो। अगर मेरी ये रिव्यू आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड अच्छे अच्छे कमेंट्स ज़रूर कीजिए एंड मेरी चैनल Beauteous Reshmi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो मिलते हैं अगले वीडियो में।